नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आप सभी लोगों के लिए मैं लेकर आया हूं, जिसमें एक क्वेश्चन यहां पे अराइज होता है कि क्या गर्लफ्रेंड जो है, यानी कि जो live in relationship में एक लड़का और लड़की आपस में साथ रह रहे हैं, तो उसमें से जो लड़की है वो Domestic Violence का केस अपने पार्टनर यानी कि अपने Boyfriend हम बात कर सकते हैं या अपने पार्टनर के ऊपर केस फाइल कर सकती है Domestic Violence का। ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों को एक समाज के अंदर रहने के साथ साथ इस क्वेश्चन को समझना भी, क्योंकि ये एक ऐसा क्वेश्चन है जहां पर आप लोगों को अभी तो समझने के लिए लगेगा नहीं यार मेरे को तो जरूरत नहीं है, लेकिन जब कभी प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है, जब आपको समझ में आता है कि हाँ यार ये टॉपिक्स Domestic Violence के, 498 ए के या डिवोर्स के या मेंटेनेंस के कितने ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे को ये सारे टॉपिक्स को समझना बिल्कुल डेप्थ के अंदर। तो आज इस वीडियो के अंदर ये टॉपिक मैं आपको क्लैरिफाई करूंगा, जिसमें आपके दिमाग में एक क्लैरिटी आएगी कि जब कोई लड़का और लड़की live in relationship में रहना चाहता है तो क्या कोई कंडीशन होती है, वो कंडीशन अगर उन्होंने लड़का और लड़के ने फुलफिल नहीं करी तो वो live in relationship में रहते हुए भी उनको कोई मान्यता नहीं मिल सकती। जी हां, बिल्कुल सही बात यह है। और सुप्रीम कोर्ट का एक रिसेंटली नया नया बिल्कुल फ्रेश जजमेंट यहां पे रिलीज करा गया है, जिसके बारे में मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको क्लैरिफाई करूंगा। ज्यादा देरी ना करते हुए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहां पर सबसे पहला हमारा टॉपिक आता है वैलिड मैरिज। आपको पता होगा कि यार जब शादी करने के लिए कोई वैलिडिटी होती है तो कोई live in relationship में रहना चाहिए चाहता है तो यार उसके लिए भी तो कोई वैलिडिटी होनी चाहिए। ऐसा थोड़ी ना है कोई भी आपस में दो लोग उठ के आएंगे और अपना live in relationship में रहने लगेंगे, जी हो लिया काम। नहीं, यहां पर live in relationship में अगर आपको रहना है उसके लिए आपको कुछ कंडीशन इंपोज करी गई है कानून के द्वारा, इनफैक्ट कोर्ट्स के द्वारा, इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। और अगर कोई आपको शादी करनी है तो उसके लिए भी हमारा कानून जो है आपको एक कंडीशन इंपोज करता है। फॉर एग्जाम्पल कानून के तहत अगर मैं बात करूं कि यार अगर दो लोगों को शादी करनी है, हिंदू लोगों की अगर मैं बात करूं, तो उनको आपस में कोई भी उनका स्पाउस यानी कि कोई हस्बैंड या वाइफ जिंदा नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसा कुछ है तो दो लोग आपस में लड़का और लड़की शादी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर उनका जिंदा हस्बैंड और पति पत्नी है और वो दूसरी कहीं शादी कर रहे हैं तो यार ऑब्वियसली वो क्रिमिनल एक्ट कमिट कर रहे हैं बाइगैमी का, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म के अंदर मान्यता क्या है कि आप एक हस्बैंड या एक वाइफ रखोगे, इससे ज्यादा आप अलाउड नहीं हो, ये क्लियर तौर पे आपको लोगों को पता होगा। तो नो लिविंग स्पाउस नहीं होना चाहिए। और कंसेंट ऑफ द पार्टीज, दोनों आपस में सहमति से रहनी चाहिए। मेंटल साउंड दोनों की मेंटल स्टेबिलिटी सही होनी चाहिए। और उम्र दोनों की 18 और 21 होनी चाहिए। हालांकि 18 21 नहीं भी है तो भी आप शादी कर सकते हो, जिसको हम चाइल्ड मैरिज के रूप में कंसीडर करेंगे, और वो लीगल तो होती है लेकिन पनिशेबल भी होती है, याद रखिएगा। अब यहाँ पे जो है no prohibited degree of relationship, मतलब आप अगर अपने मैटरनल जो रिलेशनशिप है यानी कि बुआ वगैरह इन सबके जो बुआ के बच्चे होते हैं आप उनके साथ शादी नहीं कर सकते, ऐसा हमारे हिंदू धर्म के अंदर होता है, तो इसको हम बोलते हैं प्रोहिबिटेड डिग्री ऑफ रिलेशनशिप। ठीक है, ये हमारा शादी करने का एक कंडीशन थी, ये तो सिंपल सी बात है। लेकिन यहां पे अगर कोई लड़का और लड़के live in relationship में रह रहे हैं तो उनके रहते हुए यहाँ पर जो है Domestic Violence का केस बन सकता है या नहीं, इसको जानने के लिए आपको एक छोटा सा टर्म समझना पड़ता है, relationship in the nature of marriage. अब यहाँ पे जो है ना सुप्रीम कोर्ट बीच में आया था भाई, देखो सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था कि हम जो है सारे के सारे रिलेशनशिप को ना हम live in relationship नहीं बोलते भाई, कि आ, हो ये भी हो सकता है कि कोई लड़की जो है किसी लड़के के साथ केवल और केवल live in relationship में रहने के लिए इसीलिए आई हो कि उसको Domestic Violence का केस फाइल करना है, लेकिन जब वो रहने लगी थी वो ऑलरेडी ये कंडीशंस को फुलफिल करती नहीं थी, तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने एक नई कंडीशन इंपोज करी कि आज से जो है live in relationship में अगर कोई भी बंदा रहना चाहता है तो उसको ये कंडीशन का पालन करना पड़ेगा। अब आपको लग रहा होगा यार इसमें थोड़ी सी कानूनी जानकारी मेरे को और चाहिए, या मैं कोई एग्जाम की तैयारी कर रहा हूं और उसमें तो मैं Domestic Violence का अपना एक्ट ये पढ़ रहा था, तो यार यहां पे तो मेरे एग्जाम में भी ये सब्जेक्ट आता है और ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस हमारे को एग्जाम में पूछे जाते हैं। इनफैक्ट आपको पढ़ते पढ़ते आपका एक्ट भी बिल्कुल स्ट्रांग हो जाता है। सेक्शंस की बात करूं तो मैंने आपको बताया relationship with the nature of marriage, ये हमारा टू एफ के अंदर कंसीडर करा जाता है। ये जो वैलिड शादी करनी है इसकी कोई कंडीशंस है, validity of a Hindu marriage, ये हमारा section number five of Hindu marriage act 1956 के 1955 के अंदर ये एक्सप्लेन करा हुआ है। इनफैक्ट जो भी आपको मैं टॉपिक बता रहा हूं कि क्या गर्लफ्रेंड जो है Domestic Violence का केस फाइल कर सकती है, ये खुद इंक्लूडेड है हमारा protection of women domestic violence act 2005 के अंदर। तो ये बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं। तो हमारा जुडिशियल एग्जाम्स की मैं बात करूं तो अगर आपको इसकी तैयारी करनी है तो अभी अनअकैडमी के द्वारा जो है 20% का डिस्काउंट चल रहा है। आज है फोर्टीन अक्टूबर, तो फोर्टीन अक्टूबर रात के 12 बजे से पहले पहले अगर आप कोई भी बैच लेते हो तो आपको 20% डिस्काउंट मिलेगा। बस एक शर्त है कि आपको मेरा कोड यूज करना है S L G one zero, link आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। दूसरी बात यह है कि अभी ना एक्सटेंसिव जुडिशियल बैच 20 अक्टूबर से चालू हो जाएगा आपका एक साल के ड्यूरेशन के साथ में। बहुत सारे ऐसे, ऐसे बच्चे होंगे, ऐसे व्यूअर्स होंगे जिनको लगता है कि यार मेरे को जो है ना एग्जाम अपना जुडिशरी का क्रैक करना है, तो उसके लिए कोई एक साल वाली कोचिंग का मेरे को बैच चाहिए, तो आपके लिए अवेलेबल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। फोर्टीन अक्टूबर है तो रात के बारह बजे से पहले पहले अगर आप बैच ले लोगे ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। यहाँ पे एक और ना पहले अभी जुडिशियल का बैच लॉन्च हुआ था, लिंकिंग जुडिशियल बैच, तो यहाँ पे भी छह अक्टूबर से चालू हो गया था हमारा, इसमें भी आपको ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। टेस्ट सीरीज भी है और आपके लिए एक नया सरप्राइजिंग ऑफर भी अनअकैडमी लेकर आ रहा है कि बहुत सारे लोगों से जो इस चीज का वेट कर रहे थे ना, वो अनअकैडमी अब पूरा करने जा रहा है। आप लोगों को अगर गेस वर्क करना है कि क्या सरप्राइज आपके लिए हो सकता है, स्क्रीन के ऊपर जो दिख रहा होगा आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिएगा। तो आप लोग अगर बैचेस चाहिए ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट के साथ में, आज आपके लिए लास्ट डे है, लास्ट ऑफर है, तो आप मुझे यहाँ पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर चेक करके आप सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हैं रात के बारह बजे से पहले पहले। Twenty percent discount S L G one zero मेरा कोड है, याद रखिएगा। अब इसके अंदर मुद्दे की बात मैं आपको बताता हूं कि इसके अंदर ना हमारा सुप्रीम कोर्ट सामने आया था। सुप्रीम कोर्ट ने ना बोला था D Veluswamy versus D Pachai Ammal के केस के अंदर, ये हमारा 2011 सुप्रीम कोर्ट का केस है, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था भाई देखो हम जो है ना सारे के सारे live in relationship को हम live in relationship नहीं मानते। अगर आप में से किसी को भी व्यक्ति को live in relationship में रहना है ना तो उसको ये तीन बातें फॉलो करनी पड़ेगी। पहली, अगर कोई कपल लड़का और लड़की आपस में साथ रह रहे हैं तो लड़का और लड़की को ना अपना एक ये सोसाइटी के अंदर इमेज बनानी पड़ेगी, भाई हम जो है ना हस्बैंड एंड वाइफ के तौर पे रह रहे हैं। ऐसा नहीं कि आप चुपचाप रहने लग गए और किसी सोसाइटी को पता ही नहीं है, आपने सोसाइटी में बताया हुआ कुछ और, एक्चुअली आप रहते हो आप आ, साथ में कुछ मतलब as a husband and wife के तौर पे, लेकिन आप जो है सोसाइटी में बताते हो कि हम हस्बैंड एंड वाइफ है ही नहीं। तो पहले तो गलती आपने ये कर दी, आपको पहले live in relationship में रहना है तो सोसाइटी के अंदर इमेज बनानी पड़ेगी। दूसरी बात ये आती है कि आपको जो है ना अपना लीगल मैरिज के अंदर आप क्वालिफाइड होने चाहिए। फॉर एग्जांपल आप ऐसे नहीं होने चाहिए कि भाई आप आपस में एक्चुअली शादी लीगल तौर से कर ना सको। लीगल live in relationship का मतलब क्या होता है कि भाई एक लड़का और एक लड़की आपस में एक दूसरे को समझ समझेंगे, समझने के लिए वो साथ रह रहे हैं, समझ जाएंगे तो फिर वो बाद में शादी कर लेंगे, ठीक है। इसे यही तो एक मोटिव होता है। अब यहां पर जो है आपको सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि आप लीगली क्वालिफाइड होने चाहिए हो लीगल मैरिज करने के लिए। अब वो लीगली क्वालिफाइड करने के लिए क्या चीज है भाई, मैंने आपको आपको रूल्स बताए हैं, लो नो लिविंग स्पाउस हो गया, कंसेंट ऑफ द पार्टीज हो गया, यहां पे आपका मेंटल साउंडनेस हो गया, एज हो गया, प्रोहिबिटेड डिग्री ऑफ रिलेशनशिप हो गया। तो ये सब हमारा qualified to enter into legal marriage ही तो है। तो यहां पे थर्ड पॉइंट होता है कि दोनों ना पार्टीज आपस में आ, अपनी इच्छा अनुसार वॉलेंटरली कंसेंट से रह रही हूं। ऐसा नहीं है कि भाई कोई जोर जबरदस्ती करके, कोई डरा धमका के, या कोई अपना बदला पूरा करने के लिए अपना live in relationship में किसी अपने स्पाउस को या अपने पार्टनर को इन्वॉल्व कर रहा है। ऐसा अगर है तो सॉरी, आपका live in relationship कंसीडर नहीं करा जाएगा। अब अगर ये तीन चीज फॉलो कर लोगे ना तो ये मान्यता आपको मिल जाएगी गर्लफ्रेंड को या जो फीमेल पार्टनर होगी आपको, तो फीमेल पार्टनर के पास पूरा अधिकार आ जाएगा कि फीमेल पार्टनर आपके ऊपर जो है Domestic Violence एक्ट 2005 का केस कर सकती है। लेकिन अगर ये तीन चीजें फॉलो नहीं करी, मतलब मान लेते हैं कि आ, एक हस्बैंड एंड वाइफ है, एक हस्बैंड एंड वाइफ अपने साथ में रह रहे हैं, ठीक है, तो हस्बैंड अपनी वाइफ को मतलब छोड़ देता है, डिवोर्स वगैरह नहीं देता, छोड़ देता है, वाइफ अपने अपने माई के चली जाती है अपने माँ के घर रहने के लिए। अब हस्बैंड क्या करता है, आ, किसी दूसरी महिला के साथ में live in relationship में इन्वॉल्व हो जाता है, ठीक है। अब यहां पे आप लोग अपना थोड़ा दिमाग लगा के बताइए, वो हस्बैंड के अपनी ऑलरेडी एक वाइफ है, स्पाउस है, बिल्कुल है। अब हस्बैंड जो है लिव इन दूसरी आ, महिला के साथ में live in relationship में रह रहा है, तो क्या वो हस्बैंड और उस जो दूसरी महिला के साथ अपना रह रहा है उसके साथ लीगली तौर पे शादी कर सकता है? भाई नहीं कर सकता। मैंने आपको क्या बताया, no living spouse, living spouse आपका होना ही नहीं चाहिए। जब आप आपस में शादीशुदा हो और दूसरे live in relationship में रह रहे हो आप आपस में शादी कर ही नहीं सकते। जब आप आपस में शादी नहीं कर सकते तो क्वालिफाइड आप हो ही नहीं लीगल मैरिज करने के लिए, और आप सोसाइटी में अपनी इमेज भी ये बता नहीं सकते कि हम कपल्स हैं, ठीक है, आपकी ऑलरेडी शादीशुदा हो भाई, आप ऑलरेडी मैरिड हो, ठीक है। तो अब ऐसे केस में वो जो हस्बैंड दूसरी महिला के साथ जो live in relationship में रह रहा है, तो वो जो दूसरी महिला है वो हस्बैंड के ऊपर, मतलब आदमी के ऊपर जो है Domestic Violence का केस फाइल नहीं कर सकती है, याद रखिएगा। तो अगर मैं आपको ये समझ में आया होगा तो यही एक आ, हमारा जो सुप्रीम कोर्ट का एक लेटेस्ट बिल्कुल क्रीम जजमेंट था, Indira Sharma versus V K V Sharma 2018 supreme court का केस था। सुप्रीम कोर्ट ने इसमें बोला कि भाई हमने सारे live in relationship को पर्टिकुलर Domestic Violence एक्ट के अंदर relationship as a nature of marriage के तौर पे कंसीडर्ड नहीं करेंगे। भाई सुप्रीम कोर्ट ने ये माना कि कोई लड़की जो है किसी लड़के के साथ लिविंग रिलेशनशिप में आ रही है सिर्फ ये इंटेंशन के साथ में कि मैं इसके खिलाफ Domestic Violence का केस फाइल करूंगी, ये गलत है। और एक्चुअली अगर उसके ऊपर ये लगता है तो ये कंडीशन उसको फॉलो करनी पड़ेगी जो हमारा डी वेलुस्वामी वर्सेस डी पच्चाई एम्बल के अंदर केस के अंदर 2011 के अंदर सुप्रीम कोर्ट ने ऑलरेडी पॉइंट्स एक्सप्लेन करे थे। तो अगर ये कंडीशंस आप फुलफिल करते हो, लीगल मैरिज के कंडीशन फुलफिल करते हो, तो आप Domestic Violence का केस लड़की जो है अपने पार्टनर के ऊपर कर भी सकती है और लड़की जो है अपने पार्टनर के ऊपर नहीं भी कर सकती, कंडीशन अगर फुलफिल फॉलो नहीं करे। तो मैं आशा करता हूं कि आपको इस वीडियो के अंदर आज जो भी पॉइंट्स मेरे द्वारा बताए गए हैं वो बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। और आपको अगर डेली ऐसे क्वेश्चन बेस्ड वीडियोस देखनी है सॉल्यूशन के साथ में, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए ऐसी वीडियोस लेके आया करूंगा। वीडियो अच्छी लगी है तो, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और अपने करीबी दोस्तों को वीडियो को शेयर करके सारी जगह आप ये अवेयरनेस के तौर पर फैलाइएगा जरूर। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।